नमस्कार किसान भाईयों, कैसे आप आसा है स्वस्त होंगे? आप देख रहे हैं ब्रजरज कृषिफाम यूट्व चैनल और मैं हूँ आपका डाक्टर के के भारत वाज दोस्तों किसान भाईयों, आज का टॉपिक जो है हम आपको बता दें कि आपकी आलों की फसल, गयों की फसल और सरसों की फसल तीनों को लेकर है थोड़ा थोड़ा आपके प्रश्णों के लगाता मेरे वार्टसप पर और चैनल पर भी वीडियो लिंक में भी बहुत सारे कमेंट थे उन आप जो है वीडियो में बताई गई बातों को अनुसरण करते हुए कम खर्चे में किस तरह से हम अपनी फसल का भैतरीन उसकी देखवाल कर सकते हैं और भैतरीन उत्पादन ले सकते हैं इन बातों पर हम चर्चा करेंगे और आपको बता दूँ यह सारी रिकमेंडेशन बै कमन नहीं करता हो सकता है किसी कंपनी का में नाम जरूर लोंगा तो आपके छेत्र में उस साल्ट का उस टेक्नीकल का अच्छी ब्रांडेड कंपनी का जो भी सामान मिलता हूं आप ले सकते हैं तो आप एक बात तो अपको बता दूँ सबसे पहले मैं आपको कुछ चीजे की डपेंड करता है, यह किस की स्टेज पर डपेंड करेगा, आपकी मिट्टी की सरचना क्या है, आपने कितना पानी दिया, आपने बुबाइख किस तरह की कंडिशन में कि, आपका बीज कैसा था और आपने बेसल डोज में क्या दिया? नहीं कराते हैं, क्जो संसादन नहीं है, कुछ, जाचे भी सही नहीं इकीन व हतुए मैं आपको मैं बता दूँ, कि अगर बार बार आपके खेत में जडगलन की समस्या आती है वाइरस आता है तो आपको फसल चक्र अपनाना बहुत जरूरी है मैं पहले वीडियो में भी बता चुका हूँ आज हमारा जो मुख्य टॉपिक रहेगा मैं आपको उता दूँ बहुत सारे प्रश्ण है तो एक तो सर्सों में आलू में पौधे क्या है गयरों में और बस्किन पौधे मिर्ची से रही दिरे दिरे डिरे दोतरे का सिकुन ना होता है एक तो होता है कि आलू में सकुरा ताइप होता है जो है और फीज़ा जाना पत्ते का और उसकी जो तो नर्स हैं उनका पीला पड़ जाना, एक होता है कि अचानक से जो पौधा काला पड़ता जा रहा है और शिकुरता जाना धीर-दीर मर जाता है, तीन तरह से आपने देखा होगा फसल में, एक तो इसमें एक तो देखो बीजेनित वायरस है, एक भुमी जेनित वायरस है, ए एक हमारे जो व्यूवर है ब्रगवीर सिंग यादव जी ने अपने चिपसोना अलू किया है और इन्हों ने आप देख जान लीजे क्या क्या लगाया है बेसल डोज में पांच बोरी डीएपी प्रतियकड का इन्हों ने बताया मुझे कोई कोई होगा किसी नावज माइक्रो अर्गे रगनिजंब्स होगे इसके अंदर या माईक्र इन्ट्रेंट्स होगे दस केजी माइक्रोफूड होगया पच्ची सेजी कैसियम और दो केजी बोरौं 10 kg sulfur 80% ये सब mix करके एक साथ इन्होंने बेसल डोज में दे दिया इन्होंने चुक्के पहले मुझे बताया कि इतना सब लगाने के बाद भी हमारी फसल अच्छी नहीं हो रही है क्या करना हो सकता है दोस्तो मेरा वीडियो सुह से आप देखिए मैं बार-बार कहता हूँ कि बहुत सारे factors हैं, chemicals बहुत सारे ऐसे हैं कुछ chemicals तुरंत reaction कर लेते हैं कुछ क्रिया करने में समय लगाते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि DAP में डाइ अमोनियम फास्वेड होता है फास्वोड सल्फीड के साथ reaction कर लेता है और जो potassium होता potassium is very reactive element और potassium भी तुरंत reaction कर लेता है तो जहां पे आपका फास्वेड की form में था तो वो potassium के साथ reaction करके अगुलन सील potassium में बदल जाता है तो वो जो है आपके पौदे को मिली नहीं पाता इधर तो phosphate भी नहीं मिल पाया आपके पौदे को और protection भी नहीं मिल पाया क्योंकि आपने बहुत जादा मात्रा लगाई है इतनी मात्रा की आवशकता भी नहीं है उसके बाद भी आपकी फजल को नुकसान हो गया और यहां पर यही होता है कि आप पूरी पूरी डोज देते हैं पूरा पैसा खर्च करते हैं और फिर भी जो है आपका फजल में आप संतोजन परणाम नहीं प्राप्त होते है या नुकसान हो जाता हुल्टा बिलकुल होगा दोस्तों chemical fertilizer एक ऐसी चीज है जिसको एक required मात्रा से जादा दिया जाएगा तो नुकसान आपको होगा तो यही इनके साथ हुआ है अब इनका उपाय तो यह है मैंने इनको बैसे बता दिया है इनको जो अगुलन सील फॉस्पेट है उसको अगुलन सील बनाने के लिए यह कर सकते हैं PSV बैक्टिरिया ले ले अभी लिया है आप 500 ग्राम का इफको का भी आता है और भी किसी कंपणी का आता हुगा बढ़िया कंपणी का और उसको आप 2 किलो गुड 200 लिटर के ड्राम में घुल करके और उसमें वो डालने और आप 3-4 दिन उसको रखा रहने के बाद पानी के साथ चला दे आप तो आपका अगुलन सी फॉस्वेट है वो पॉद्य को मिलने लग जाएगा उसके 10-15 दिन बाद पोटेशियम मोबिलाइजिंग बैक्टिरिया का आता इसी तरह का इसको का उसका भी घोल उसी तरह से आप प्रियोग कर सकते हैं तो आप क्योंकि अब आप रासानिक ज्यादा लगाएंगे तो उल्टे नुकसान की संभावना है दोस्तों तो मेरा कहना यह है कि आप अब जो है थुड़ा सा जयविक की तरह बढ़िए और आपको अपनी फसल को बहतरी नुटपादन प्राप्त कीजिए तो यह आप पाई कर सकते हैं तो इनके लिए तो यह है दूसरा जो में में टॉपिक था मेरा वो था यह कि आपका लीव कर्ल जो राय टन उडा सकोरा टाइप की जो लीव बन रही है उस लीव में दो तरह से बनती है एक तो उसमें जो है आपका भूमी जनित वायरस की वैसे बन सकती है दूसरा पोटेशियम की डिफिसेंसी की वैसे यानि कि आपने जो पोटास लगाया है वो या तो सही पोटास नहीं है या उसकी मात्रा कम लगाई है उस दो ही कारणों से या वो आपने लगाई तो किसी तत्तों के साथ रेक्शन करके वो इनसॉलिवल फोम में पड़ी हुई है वो आपके पोद्रे को नहीं मिल पा रही है यही तीन कारण हो सकते हैं उसके लिए आपको पोटेशियम अकेला पोटेशियम या जीरो-जीरो-पचास का आपको इस्प्रे करना पड़ेगा या पोटेशियम का जो पोटेशियम का घोल होता है उसका इस्प्रे करना पड़ेगा उसकी मात्रा में कई बार बता चुका हूँ आप जो है अगर 0-0-50 लेते हैं तो आप एक बार में 1-1.5 kg जो है पावडर फरम में आता है इसको घुल लेंगे सॉलिवल होता है वाटर सॉलिवल और इसको खाली स्प्रे कर देंगे किसी के साथ मिलाना नहीं है बहुत सारे कहते हैं कि मेरी कल एक MR से भहस हो रही थी वो करें थे कि साथ बहुत टेक्नोलोजी डबल अब कर गई है और इस तरह के सॉल्ट बनाए जाते हैं कि अब रियक्षन नहीं करते हैं हाँ मैं जानता हूँ कुछ इस तरह के आपको मैं बता रहा हूँ मैं अब ऐसे तत्तों को मिलाने का पतलब यह नहीं है कि आपने मिला के रख दिया और वो रियक्षन ही नहीं करेगा कुछ समय बाद वो reaction जरूर करता है तो उसमें समय का थोड़ा सा अंतर हो सकता है तो जो जिस तरह से वो recommend करते हैं तो company जो branded company होती है वो काफी research करने के बाद product launch करती है तो वो सही हो सकता है तो आप उसको ऐसा नहीं है को उसको घोल के रख दिया तो रख दिया और बहुत सारी तरीके होते हैं किसी के साथ करता और आपने जो मिलाया है उसमें भी यह नहीं देखा आपने कि हम क्या क्या मिला रहे है company ने थोड़ी recommend किया था कि यह सब चीज़े मिला के दे दिया नहीं करता आपका पैसा वेस्ट चला जाता है तो इससे आप बचिए जो company recommend करती है उसके ऊपर एक आपके पास एक काघज भी आता है कुछ हमारे किसान जाता है इतने पढ़े लेके नहीं होते उसको पढ़ लें लाना है calcium कई form बे आता कुछ कह रहे है calcium के साथ भी नहीं मिला ना calcium अकेले के साथ मिला सकते calcium nitrogen के साथ phosphate को नहीं मिला सकते हैं कई बार बता चुका हूं और बार-बार एक ही प्रश्टों को आप पूछते रहते हैं, अब मैं आपको बता दू उसका, अब एक दूसरा जो तीसरा जो कारण है, मैंने आपको था, डीफ करल का, एक तो deficiency बता दिया, मैंने का, भी जननित रोग बता दिया, एक कारण है कि कोई भी कहीं पेभी कोई रोगी पोदा है वाइरस ग्रसित पोदा है उसमें रस चूसक कीड़े लग गए उसमें उसने अपने प्रोवसिस के थूरू रस को चूस लिया और स्वस्त पोदे पर बैठकर वहां पर रस को डाल दिया तो वो भी पोदा उसी तरह से सिकोडने लगेगा उसमें प्रकोप आजाएगा अगर इस तरह कि आपके जो पुराने बीज वाले मैंने एक वीडियो भी कल दिया था कि अगर कोई बीज में वह दिख़ी आएगा बिर्ची ऐसा पोदा होगा और उसमें हो सकता है वह पोदा भी स्वस्त हो और पत्या पत्री पत्री हो और आलू जो उस पर टूबर्स आएंगे वह ऐसे आएंगे जैसे कठोर किसी पर जड़ में सीधे सीधे बन गए और वह ज्यादा तर्म की साइज नहीं बढ़ती ऐसे पोदे को तुरंत उखाड के फैंक दिना चाहिए और ऐसी फसल में रस्चूसक कीडों को बानने के लिए आप इमीड को जेश्टरमक फंगी साइट और आपका कोई भी कारबन ने जिम आप जो ले सकते हैं इन सब को बिला कर भी इस पर किया जा सकता है दोस्तों तो अब आप जैसी जरूरत है उस तत्तों का इस प्रे करें और जो जरूरत नहीं है उसको आप इस प्रे न करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है जातर जो दुकांदार है वो कहते हैं कि आप प्रिकॉशन के तोर पर यानि कि आप बचाव के लिए रोग नहीं आए इन सब चीजों का स्प्रे कर दो वहां तक तो ठीक है जब लेकिन रोग आ चुका होता है तब आपको उसी चीज का स्प्रे करना है जिस हैं कि गयव की समज्चाहें गयव में क्या होता है के चालिस दिन का गय speaking हो गया या तो पानी ज़्यादा लग गया या पानी कम लग गया और पीला पना रहा है उसके नदर तो वहां पर आप sulfur 3-4 kg यूरिया के साथ मिला करके आप उसमें पानी के साथ भी चला सकते हैं और इस्प्रे भी कर सकते हैं इस्प्रे करने के लिए एक किलो यूरिया लेना है गोल में पहले भी कई बार बता चुका हूँ प्रते एकड के लिए और आप उसी तरीके से आप उसको यूज करेंगे अब एक मैंने माइक्रो नूट्रेंट्स का आपको पिछले कई वीडियो में बताया है जिंक सल्फेट 33 परसंट जिंक सल्फेट आता है 500 से 700 ग्राम लेना है अगर जिंक चिलेटेड लेते हैं आप तो 100 ग्राम से 700 ग्राम लेना है क्लियर कर दूं में आपको चिलेटेड और अब लाना सल्फेट की फॉम में से सता आता है उसी ऐवरेज में लेना इा इसके बाद 19 में को या लेना है अब आपको 500 आइसालफीट, umग दीज आनने कम से 100-200 भराम। सोब्ब का प्रहास, iki वक्रिट होता है. इसमें पोटास भी नहीं मिलाना है आपको, दो चीज में नहीं मिला है इन सब गोल को आपस में मिला करके एक किलो यूरिया के साथ स्प्रे कर दीजिए, चाहे आलू की फजल पर कर दीजिए, चमत कारिक परणाम आपके आएंगे, हमारे एक भाई है, अनुभाव पाथक जी, सिमरधरी गलास के हैं ये बिलकुल मुझे ब्याटसप पर पूछते रहते हैं और मेरे वीडियो भी देखते रहते हैं और इन्होंने बिलकुल मेरे हिसाब से अपने चिफसोना आलू की फ़सल करी है और इन्होंने कली मुझे फिर से बताया है कि आपके अनुसार मैंने सारे इस्प्रे करता जाना हूँ बहुत तो सस्ता पड़ रहा है इनको और उसके बाद इनकी फ़सल जो है बिलकुल जो है घहरे हरे रंकी है और एकदम स्वस्त बहुता है तो आप भी ये सब फायदा उठा सकते हैं दोस्तों ये जो माइक्रो नूट्रेंट्स हैं अलगल कंपनिया इसकी मात्रा को बताती है 20% देती है 12% और वो आपको नाम से विभिन नामों से कंपनिया आपको प्रोवाइड कराती है जिसकी कीमत कई हजार में हो सकती है लेकिन यहां आपको 100 में ही हजार के अंडर में ही यह सारा इस्प्रे हो जाएगा तो यह आपका अंतर है आप अगर दुखंदर से यह सब चीज अलगलग मागेंगे तो आपके चेहरे की तरफ देखेगा और अगर आप कहेगा यह ले जाए सब माइक्रो नूट्रेंट्स का मिस्टन है आप अलगला लाए बहतर परणा मिलेंगे अगर नहीं मिलता है तो आप कोई भी माइक्रो नूट्रेंट्स ले सकते हैं तब आपकी मजबूरी हो सकती है इसके लाबा जो अगला पॉइंट हमारे पास है वो यह है आप कहरें कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटिंग हार्मोन और प्लांट प्लांट प्रोवोटिंग जो अलिमेंट्स जो होते हैं तो दोनों अलग अलग चीजे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटिंग यानि कि उसका regulate कर रहा है अगर growth जा रहा हो रही है तो उसको रोकने का काम करता है वो होता है एपसीसिक एसिड ये भी हार्मोन का नाम है वो plant की growth को रोक देता है यानि कि उसके अंदर जिबरेलिक हार्मोन जो बन रहा होता है उसको रोकता है और plant के जो उपर vegetative growth जो हो रही ह दूसरी बात plant promoting जो elements होते हैं जैसे sulfur और calcium के साथ कुछ hormones बिला देते हैं वो जिब्रैलिक को बात का लगाएंगे और promoting को पहले लगाएंगे यह आपको मैं पहले वी एक वीडियो में बता चुका हूँ फिर भी बहुत सारे questions से तो मैं आपको यह clear कर दूँ मात्रा की बात करें तो लियो सिन कल्टा बहुत सारे आते हैं जिसमें प्रेक्टा भी तो देखिए यह सब च अब बात करें कि जो पती मुड़ जाती है उसमें केमिकल जो रोग आई गया है तो अब उसका उपाय क्या करें तो उसके लिए मैंने बता दिया कि अच्छा सा सिस्टेमिक फंगिसाइट अच्छा सा कॉंटक्ट फंगिसाइट एंटिवाइटिक मिला करके और कीट नाशक अच्छा सा कोई भी कीट नाशक नाम तो मैंने आपको पहले ही बता दिये उसमें आप ले सकते हो थावफिन ले सकते हो और इमिडा क्लोरोपिड ले सकते हो 100 ml या से 500 ml प्रतिकड की मात्रा इसकी होती है नीम ओयल ले सकते हो 10,000 ppm का 1500 ml की मात्रा में इसको आप ले सकते हो इस प्रे कर दीजिए तो काफी हद तक कंट्रॉल हो सकता है पूरी तरह से उप्चार तो नहीं होगा लेकिन कंट्रॉल इसमें हो सकता है दोस्तों अब एक और रोग आ रहा है आपके बार बार जड़ गलन की जो समस्यावी तक आ रही थी तो जड़ गलन में मैंने आपको इसमें भी आपको systemic fungicide, contact fungicide और एक antibiotic जड़ तक पहुंचाना होगा दोस्तों, पत्ती पर spray करने से काम नहीं चलना है इसमें, इसको जड़ तक पहुंचाना पड़ेगा, इसके लिए आप सस्ताव हैं, मेंको जिप, कारबन डाजयम ले सकते हैं, और इसको पानी में घोल करके 700-800 ग्राम ले करके और पानी के साथ घोल करके सचाई में चला दीजिए, इसके अलावा आप ले तो जो है 800 ग्राम कॉपर ओक्सी कुलोराइड भी पानी में घोल करके चला सकते हैं, तो आपके जड़ गलन की समस्या काफियत तक जो है कम हो जाएगी, इसके अलावा एक जै आप तोने की गारंटी उसमें नहीं होती है, लेकिन हाँ जड़ जड़ गलन तो लगब लग सही होगा, ये एक और चीज में फायदा करेगा दोस्तों, जो आपके आलू के पटेटों पे जो दाग आ रहे हैं, यानि कि जिसको कह रहे हैं कोई कराए खुजली हो गई है, आपको लाप पहुचाएगा, काफियत तक उसमें भी सुरक्षा करेगा, तो ये थे आपके आज के सवालों के जवाब और आपका इलाज, अब जो नया जो बात आ रही है, वो आएगी आपकी अब ब्लाइट डिसीज भी आ रही है, ब्लाइट रस्ट ब्लाइट डिसीज, एक तो अगयती जुलसा आता है, एक पिछेती जुलसा आता है, तो अगयती जुलसा का समय अब लगबग समाप्त हो रहाएँ, अब पिछेती जुलसा स्टार्ट हो जाएगा, दवाईया लगबग एक ही है, वो ही आपका स्प्रे करना इसमें, contact fungicide, systemic fungicide, antibiotic और ये सब स्प लुपा है तो पर देखें उस पर केड़ा है तो किटलंताशक लाएं अधर वाइत किटलंताशक के बिना ही बिनाstation यूज करके उसपर दोस्प्रे कर दीजे बताई गई मातरा के अनशार आपको लाब होगा दोस्तो और बहुत सारी चीजों को एक साथ न मिलाएं जिससे कि न तो आपको कोई फायदा नहीं होगा उल्टा नुकसान होने की सम्मावना होती है वीडियो पसंद आये हो तो अपने दोस्तों को सेर करना न भूलें सभी किसान भाई इसका लाव उठा सकें ऐसी मेरी जो है इच्छा है दोस्तों बार-बार आप जो भी प्रश्ण करेंगे मैं जवाब तो देता रहूंगा लेकिन अगर वीडियो को आप ध्यान से देखते हैं तो आपको बार-बार प्रश्ण करने की आरु सकता नहीं पड़ेगे वीडियो देखने की बहुत बहुत धन्यवार नमस्कार रादाव सस्कार राधी राधे नए लोगें सस्क्राइब जरूर करने हैं बहुत बहुत धन्यवार